Hello dosto, aaj ke is video में मैं आपको बताने वाला हूँ फेसबुक पेज का नाम कैसे चेंज करते हैं। अगर आप अपने पेज का नाम बदलना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। इसके लिए आपको फेसबुक ऐप को ओपन कर लेना है। फेसबुक ऐप को ओपन करने के बाद इसके बाद आपको अपने पेज में स्विच हो जाना है। तो चलिए हम अपने पेज में यहाँ पे स्विच हो जाते हैं। पेज में स्विच होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है। अब दोस्तों आपको ऊपर में थ्री लाइन पे क्लिक करना है। थ्री लाइन पे क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगा, सेटिंग एंड प्राइवेसी। आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगा, सेटिंग्स। आपको सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक नया पेज यहाँ पर आपको दिखाई देगा। दोस्तों मैं आपको नया अपडेट के बारे में बताऊंगा। दोस्तों यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं सेटिंग को चेंज कर दिया गया है। तो किस तरीके से आप पेज का नाम चेंज करेंगे, इसके लिए आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑडियंस एंड विजिबिलिटी, और इसी के सेक्शन में, इसी के अंदर में आपको एक सेटिंग मिलेगा पेज सेटअप। आपको पेज सेटअप पे क्लिक कर देना है। पेज सेटअप का यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद इस तरह से पेज यहाँ पर आपको दिखाई देगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका पेज का नाम दिखाई देगा। जो आपने पेज का नाम रखा है वह नाम यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको व्यू पे क्लिक कर देना है। व्यू पे क्लिक करने के बाद पेज यहाँ पे लोड होगा। यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपका पेज का नाम यहाँ पर आपको दिखाई देगा। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पेज का नाम है जी ट्रिक्स। ठीक है, मुझे इसे चेंज करना है। तो चेंज करने के लिए हमें इस पर क्लिक करना है। जो भी आपको नाम को लिखना है तो सबसे पहले आपको इस नाम को यहाँ से कट कर देना है। तो चलिए हम कट कर देते हैं। जो भी नाम लिखना चाहते हैं आपको उस नाम को यहाँ पर आपको लिख देना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे नाम डाल दिया, ज्ञान की बात यहाँ पे लिख दिया। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। अब आपको एक बात का ध्यान रखना है, अगर आप पेज का नाम चेंज कर रहे हैं तो आने वाले साठ दिनों तक आप दोबारा से नाम को चेंज नहीं कर पाइएगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है। आपको ये स्पेलिंग को कहीं पर भी मिस नहीं करना है, आपको ध्यान से स्पेलिंग को मिला लेना है, आपको बिल्कुल ही गलती नहीं करना है। तो पेज का नाम डालने के बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा रिव्यू चेंज, आपको रिव्यू चेंज पे क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप रिव्यू चेंज पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद पेज यहाँ पे कुछ टाइम लोड होगा और इस तरह से पेज यहाँ पर आपको दिखाई देगा। दोस्तों यहाँ पर आप ऊपर में देख सकते हैं पहले जो मेरे पेज का नाम था जी ट्रिक्स, और चेंज करने के बाद यहाँ पर आपको नाम दिखाई दे रहा होगा ज्ञान की बात। मैंने चेंज किया तो यहाँ पर आपको ज्ञान की बातें यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा चेंज करने के बाद। अब दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे में अपने फेसबुक आईडी का पासवर्ड यहाँ पे इंटर कर देना है। जिस आईडी से आपने फेसबुक पेज बनाया होगा उस आईडी का पासवर्ड यहाँ पर आपको इंटर करना होगा। तो चलिए हम पासवर्ड यहाँ पे इंटर कर देते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने फेसबुक आईडी का पासवर्ड यहाँ पे इंटर कर दिया है। पासवर्ड इंटर करने के बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा सेव चेंज, आपको सेव चेंज पे क्लिक कर देना है।
और जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करने के बाद आपके फेसबुक पेज का नेम चेंज हो जाएगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे नेम जो कि चेंज हो चुका है। अभी दोस्तों यहाँ पे पुराना नाम ही यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा, तो आपको अपने पेज को ही रिफ्रेश कर लेना है। तो चलिए हम पेज को यहाँ पे रिफ्रेश कर लेते हैं। पेज को रिफ्रेश कर लेना है और आपको रिसेंट ऐप से फेसबुक को बंद कर देना है और आपको दोबारा से फेसबुक ऐप को ओपन कर लेना है। तो चलिए हम फेसबुक ऐप को ओपन कर लेते हैं। दोबारा से ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद आपको प्रोफाइल पे क्लिक करना है। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले जो फेसबुक पेज का नाम था जी ट्रिक्स, और चेंज करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ज्ञान की बातें हो गया है। तो आप इस तरीके से अपने फेसबुक पेज का नेम चेंज कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।